हेलो डियर, स्वागत है आप लोग का हमारे चैनल स्कोर idea में। आज हम लोग करंट अफेयर्स 2019-20 का पार्ट फर्स्ट देखने जा रहे हैं। इसमें हम लोग जो है इम्पोर्टेंट अवार्ड, स्पोर्ट्स अवार्ड और अपकमिंग इवेंट्स को देखेंगे। इस video का लेक्चर का Pdf इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और टेलीग्राम चैनल के, के ऊपर भी होगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले हम लोग जो है अवार्ड्स में इस साल का मोस्ट इम्पॉर्टेंट अवार्ड, जिसको हम लोग जो है पद्म अवार्ड या पद्म पुरस्कार के, के रूप में जानते हैं, इसको देखने जा रहे हैं। तो देखिए, पद्म पुरस्कार भारत का दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, मतलब कि सेकेंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। देखिए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा जो है दिया जाने वाला जो अवार्ड है सिविलियन अवार्ड, जिसको हम लोग नागरिक सम्मान, नागरिक पुरस्कार के नाम से जानते हैं, सबसे पहला है भारत रत्ना, फर्स्ट है भारत रत्ना अवार्ड, सेकेंड है पद्म अवार्ड, थर्ड है पद्म भूषण और फोर्थ है आपका पद्मश्री। तो पहला हो गया भारत रत्ना, दूसरा हो गया पद्म विभूषण, तीसरा हो गया पद्म भूषण और चौथा हो गया पद्मश्री। तो इस साल भारत रत्ना नहीं दिया गया है, इसलिए हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड इस साल का कौन सा हो जाएगा? पद्म विभूषण। तो पद्म पुरस्कार की बात करें तो हम लोग जो है सबसे पहले ये कि ये सबसे पहले स्टार्ट किया गया था 1954 में और इस साल 2020 में कुल मतलब टोटल 141 अवार्ड्स जो है दिए गए हैं, जिनमें से सबसे जो है हाईएस्ट पद्म विभूषण है वो सात दिया गया है, पद्म भूषण जो है 16 और पद्मश्री जो है 118 लोगों को दिया गया है। और जो है ये टोटल 141 अवार्डीज़ में 33 महिलाएं हैं और जो है 12 लोगों को मरणोपरांत यानी पोस्टुमसली भी दिया गया है। अब इन पद्म भूषण अवार्ड में जो है हम लोग देखने जा रहे हैं तो सबसे पहले पद्म विभूषण अवार्ड जो है कुल सात लोगों को दिया गया है। सेवन पर्सन जो है को पद्म विभूषण अवार्ड दिया गया है और इनमें जो है जो है अरुण जेटली को, सुषमा स्वराज को, अनिरुद्ध जगन्नाथ को, जो कि जो है मॉरिशस के पूर्व प्रधानमंत्री थे, former prime minister of Mauritius थे, उनको, और जो है former and railway minister George Fernandes को, मैरी कॉम बॉक्सिंग के लिए, और जो है पंडित छन्नूलाल मिश्रा को, और जो है विश्वेश्वर तीर्थ स्वामी को, जो कि है नरेंद्र मोदी के आध्यात्मिक गुरु के नाम से भी जाने जाते हैं। तो ये सात लोगों को जो है पद्म पुरस्कार दिया गया है। इनमें से जो है चार लोगों को जो है मरणोपरांत जो है पुरस्कार दिया गया है। इन पद्म पुरस्कारों में से कुल चार लोगों को जो है फोर पर्सन्स को जो है ये अवार्ड जो है मरणोपरांत मिला हुआ है। और इस मरणोपरांत अवार्ड में से जो है कौन-कौन से हैं, तो एक हो गए अरुण जेटली जिसका जिनका पिछले साल निधन हो गया था, सुषमा स्वराज इनका भी निधन हो गया था, जॉन फर्नांडिस इनका भी निधन हो चुका है, और जो है विश्वेश्वर तीर्थ स्वामी इनका भी निधन हो चुका है। तो ये चार लोग हैं जिनको जो है ये अवार्ड जो है पोस्टमसली दिया गया है, यानी कि जो है मरणोपरांत दिया गया है। तो इन चार लोगों को पोस्टमसली अवार्ड दिया गया है, जिसमें अरुण जेटली और सुषमा स्वराज जो है नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट के पहले कार्यकाल में जो है पूर्व वित्त मंत्री और जो है पूर्व विदेश मंत्री थे। और जो है ये दोनों ही लोग जो है दिल्ली से, अनिरुद्ध जगन्नाथ मॉरिशस से, जॉर्ज फर्नांडिस बिहार से, मैरी कॉम मणिपुर, पंडित छन्नूलाल मिश्रा यूपी से, और विश्वेश्वर तीर्थ स्वामी जो हैं कर्नाटका के। इसमें जो है इंडिया के जो है बाहर किसको दिया गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो जो है अनिरुद्ध जगन्नाथ को दिया गया है, जो मॉरिशस के पूर्व प्रधानमंत्री थे। इनके द्वारा जो है एक फेमस बुक लिखी गई थी, इनकी एक द्वारा लिखी गई एक पुस्तक है a man a mission a vision, Aniruddha Jagannath के द्वारा लिखी गई। अब जो है हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि जो सिविलियन अवार्ड था इसका क्रम हम लोगों ने देख लिया है। इसके बाद जो है बाकी आगे हम लोग जो अवार्ड देख रहे हैं तो जो है वीरता पुरस्कार, जिसको हम लोग जो है गैलेंट्री अवार्ड के नाम से जानते हैं, जो है दो तरह के हैं। एक जो है वार टाइम पे दिया जाता है, मतलब युद्ध के समय, और एक शांति काल में, मतलब कि जो है पीस टाइम में। और जो है वार टाइम पे जो पहले नंबर का अवार्ड है उसको हम लोग परमवीर चक्र, जो सेकेंड नंबर का अवार्ड है उसको महावीर चक्र, और तीसरे नंबर का जो अवार्ड है उसको वीर चक्र के नाम से जानते हैं। और जो पीस टाइम यान, यानी शांति काल में जो दिया जाने वाला वीरता पुरस्कार है वो पहला है, सबसे फर्स्ट पे है अशोक चक्र, दूसरा जो है कीर्ति चक्र, और जो है तीसरा जो है शौर्य चक्र। तो इन इस तरह से जो है ये हायरार्की है, ये वरीयता का क्रम है किसका, तो वीरता पुरस्कारों का। और इस साल 2020 में जम्मू कश्मीर के हेड कांस्टेबल जो है अब्दुल राशिद को जो है कीर्ति चक्र दिया गया है 15 अगस्त 2020 को। जम्मू कश्मीर पुलिस के हेड कांस्टेबल थे। अभी हम लोग जो है पद्म अवार्डों के बाद जो है पद्म भूषण अवार्ड की बात कर रहे हैं। तो पद्म भूषण अवार्डों में जो है कुल अवार्डों की संख्या कितनी है, तो पद्म भूषण अवार्डों में कुल अवार्ड की संख्या है कितनी, तो 16। तो 16 जो है पर्सन्स को पद्म भूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया है। और ये जो है थर्ड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है भारत सरकार के द्वारा दिया जाने वाला। और इनमें से जो इम्पोर्टेंट पर्सन है वो आनंद महिंद्रा, महिंद्रा ग्रुप के चेयरमैन मनोहर पर्रिकर है ना, जो है गोवा के पूर्व मुख्यमंत्री और जो है पूर्व रक्षा मंत्री भारत सरकार के, और पीवी सिंधु जो है बैडमिंटन की प्लेयर, इनको दिया गया है। इनके अलावा जो है पद्मश्री जो है कुल जो है 118 पर्सन्स को दिया गया है। और इनमें से जो इम्पोर्टेंट हैं वो है करण जौहर, एकता कपूर, कंगना रनावत, ये जो है काफ़ी इम्पोर्टेंट था, एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछा था पीसीएस में। और अदनान सामी को, जो है जहीर खान को, और जो है जीतू राय को। और जो है रानी रामपाल, रानी रामपाल जो है कैप्टन है फीमेल जो है वुमेंस हॉकी टीम की, वुमेंस हॉकी टीम की कैप्टन को भी दिया गया है। इसके बाद जो है हम लोग 2019-20 के जो और जो है इम्पोर्टेंट जो है अवार्ड्स हैं, चर्चित जो पुरस्कार हैं उसको देखने जा रहे हैं। तो सबसे पहले जो है अंतर्राष्ट्रीय जो है गांधी पुरस्कार जो है डॉक्टर एन एस धर्म सक्तू को दिया गया है। और जो 2019 का भारत का सबसे सर्वोच्च नागरिक सम्मान जो है भारत रत्न पुरस्कार, उसकी बात अगर हम लोग करें तो 2019 में कुल तीन लोगों को दिया गया था। भारत रत्न पुरस्कार जो है का इस्टेब्लिशमेंट जो है 1954 में किया गया था और जो है मैक्सिमम तीन लोगों को अवार्ड दिया जाता है। और ये भारत के और भारत के अलावा जो है विदेशी नागरिकों को भी दिया जा सकता है। इसमें कोई प्राइज़ मनी नहीं होती है, लेकिन जो है भारत का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। ये जो है 2019 में जो है हमारे पूर्व जो है राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी, भूपेन हजारिका और नानाजी देशमुख को दिया गया है। अच्छा 2019 का ये जो भारत रत्न है, उस समय जो जब अवार्डेड की घोषणा की गई थी, उस समय प्रणब मुखर्जी जो है जो है एलाइव थे, ज़िंदा थे। इसलिए जो है अगर मरणोपरांत की कैटेगरी थी तो जो है पोस्टुमसली की जो कैटेगरी थी वो भूपेन हजारिका की और जो है नानाजी देशमुख को दिया गया है। और दो जो है कुल अब तक जो है 2019 तक जो है टोटल जो है 48 लोगों को ये दिया जा चुका है। इनमें से जो भूपेन हजारिका हैं, इनके जो है ये जो है फिल्म से रिलेटेड थे और जो है ये असम के हैं और जो है इनके नाम पे जो है एक ब्रिज भी है लोहित रिवर के ऊपर, जो इंडिया का सबसे लॉन्गेस्ट ब्रिज है, जिसको हम लोग जो है भूपेन हजारिका ब्रिज या फिर जो है धोला सदिया ब्रिज के नाम से जानते हैं।
अब हम लोग जो है गांधी शांति पुरस्कार को देख रहे हैं, जो कि योही सासाकावा को दिया गया है। और इसके बाद इस साल जो है शुरू किया गया था गांधी मंडेला शांति जो है का पहल पुरस्कार, और ये 2019 में जो है पहली बार दिया गया है। इसको हम लोग जो है गांधी मंडेला पीस अवार्ड के नाम से भी जानते हैं। और जो है ये जो है ठीक नाथ हान को दिया गया है, जो कि वियतनाम के जो है हैं। और पर्यावरण के लिए जो है गांधी मंडेला पुरस्कार जो है जो है महेंद्र मोदी को दिया गया है। और सामाजिक प्रभाव के लिए जो है गांधी मंडेला शांति पुरस्कार डॉक्टर अच्युता सामंत को दिया गया है। महात्मा गांधी के बारे में हम लोग जानते हैं। और अगर हम लोग मंडेला की बात करें, नेल्सन मंडेला की बात करें, तो नेल्सन मंडेला जो है फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे, फॉर्मर प्रेसिडेंट थे, कहाँ के? तो साउथ अफ्रीका के। साउथ अफ्रीका के फॉर्मर प्रेसिडेंट थे और वो साउथ अफ्रीका के पहले ब्लैक प्रेसिडेंट थे। सबसे ज़्यादा रंग भेद यानी जो रेसलिज्म था वो सबसे ज़्यादा जो है साउथ अफ्रीका में था। और इसका विरोध करके जो है वो 27 सालों तक जेल में रहे। उसके बाद जो है अंतर्राष्ट्रीय दबावों के कारण जो है रेशनलिज्म वहाँ पे ख़त्म हुआ और जो है नेल्सन मंडेला गांधी की राहों पे चलते हुए, है ना, महात्मा गांधी की राहों पे चलते हुए जो है रेशनलिज्म को ख़त्म कर पाए। और इसीलिए जो है अहिंसा को हथियार बना के इन्होंने 27 साल जेल में बिताया। उसके बाद जो है ये जो है पहले जो है अश्वेत जो है प्रेसिडेंट हुए कहाँ के, तो जो है साउथ अफ्रीका के। इसलिए जो है इनको गांधी के नाम से के साथ जोड़ करके जो है एक अवार्ड शुरू किया गया है 2019-20 में। तो इसलिए जो है ये अवार्ड पहली बार है, इसलिए जो है और इम्पोर्टेंट बन जाता है, इसलिए आप लोग जो है याद रखिएगा। और इसके बाद हम लोग जो है यहाँ पे इंडिया में बात करें तो इंदिरा गांधी जो है पीस प्राइज, इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार जो है इस साल का 2019 का सर डेविड एटनबरो को दिया गया है। और डेविड एटनबरो जो हैं वो ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग जो है एजेंसी यानी बीबीसी के जो है चीफ रहे हैं।
आ, इन इन्होंने जो है रिसेंटली जो है एक फ़िल्म बन, भी बनाई हुई है। डेविड एटनबरो जो है रिसेंटली एक फ़िल्म बनाए हुए हैं और इस फ़िल्म का नाम है, एक डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म है, इस, इसका नाम है a life a life on our planet. ये जो है 2020 जून 2020 में जो है डॉक्यूमेंट्री रिलीज़ हुई है, तो ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। इस साल सर डेविड एटनबरो ने जो है एक डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म बनाई है जिसका नाम है a life on our planet. इन ये डेविड एटनबरो जो है भाई हैं, ब्रदर हैं किसके, तो रिचर्ड एटनबरो के। रिचर्ड जो है फेमस जो है फ़िल्म बनाए थे जिसका नाम था गांधी, जिनके लिए ऑस्कर अवार्ड से सम्मानित किया गया था गांधी फ़िल्म को। और ये फ़िल्म जो है 1982 में बनी थी और गांधी फ़िल्म के जो एक्टर थे उनका नाम था बेन किंग्सले। ये काफ़ी जो है चर्चित मूवी है और बार बार एग्जाम। रिचर्ड एटनबरो ने जुरासिक पार्क भी बनाई थी 1993 में, जो काफ़ी फेमस हुई थी। तो एग्जामिनेशन पॉइंट से काफ़ी इम्पोर्टेंट है कि जो है सर डेविड एटनबरो जो है बीबीसी ब्रॉडकास्टिंग एजेंसी के चीफ एडिटर रह चुके हैं और इनको जो है इस साल का गांधी शांति पुरस्कार भी दिया गया है। और अंतर्राष्ट्रीय जो बाल शांति पुरस्कार है, अंतर्राष्ट्रीय जो बाल शांति पुरस्कार है इस साल का जो है दिया गया है 2019 का जो अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार है वो दिया गया है ग्रेटा थनबर्ग को। ग्रेटा थनबर्ग जो है सत्रह साल की जो है एक फीमेल है और ये मोस्टली कहाँ, ये कहाँ की हैं तो स्वीडन की हैं। और इन्होंने एक जो है पर्यावरण के लिए एक आंदोलन चलाया था जिसका नाम था school school strike for climate. तो जो है ये ग्रेटा थनबर्ग जो है कहाँ की हैं तो स्वीडन की हैं और क्लाइमेट के लिए एक आंदोलन चलाई थी स्कूल स्ट्राइक फॉर क्लाइमेट, और जो है इनको जो है इस साल का अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार दिया गया है। और इसके अलावा जो है दिवीना मलोम जो है वो कैमरून है ना की हैं, जहाँ जिन्होंने बोको हरम के जिहादियों जिहादी समूहों के खिलाफ जो है आवाज़ उठाई थी। बोको हरम जो है काफ़ी जो है क्रूर है यौन अपराधों के लिए और उसके खिलाफ जो है ये जो है एक अभियान चलाया है। इसके लिए जो है अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार 2019 का जो है दो लोगों को ग्रेटा थनबर्ग और दिवीना मलोम को दिया गया है। अब हम लोग जो है बात कर रहे हैं रमन मैग्सेसे अवार्ड की। तो रमन मैग्सेसे अवार्ड जो है कुल जो है इस साल पाँच लोगों को दिया गया है और इन पाँच लोगों में जो है भारत का जो है भारतीय पत्रकार एनडीटीवी के जो है रवीश कुमार को भी दिया गया है। रमन मैग्सेसे अवार्ड जो है ये अवार्ड स्टार्टेड हुआ था 1957 में और ये जो है फॉर्मर जो है फिलीपींस के प्रेसिडेंट रमन मैग्सेसे के नाम पे स्टार्ट हुआ था। तो ये जो है फिलीपींस देता है कौन सा? रमन मैग्सेसे अवार्ड। और इसको जो है रमन मैग्सेसे अवार्ड को हम लोग जो है क्या बोलते हैं? तो Asian version of Nobel Prize, Asian version of Nobel Prize. तो इस साल का रमन मैग्सेसे अवार्ड कुल पाँच लोगों को दिया गया है, जिनमें से रवीश कुमार जो है भारतीय पत्रकार उनको भी दिया गया है। इसके बाद जो है हम लोग जो है बात करने जा रहे हैं सौंदर्य पुरस्कारों की। तो मिस वर्ल्ड का जो सौंदर्य पुरस्कार है वो टोनी ए एन सी को दिया गया है और जो है ये जमाइका की हैं और इस मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता में जो है मिस इंडिया 2019 सुमन राव जो है थर्ड प्लेस पे आई थी। तीसरा स्थान था, मतलब कि जो है सेकेंड रनर अप थी कौन? तो सुमन राव। और जो है मिस यूनिवर्स का खिताब जो है जेजी बीना टूनीज को मिला हुआ है और ये कहाँ की हैं? तो साउथ अफ्रीका की। अब हम लोग बात करने जा रही हैं इम्पोर्टेंट जो है लिटरेचरी अवार्ड की। और जो इम्पोर्टेंट लिटरेचरी अवार्ड है वो कुल जो है चार है, जिसमें से पहला है साहित्य अकादमी पुरस्कार, दूसरा है व्यास अवार्ड या व्यास सम्मान, तीसरा जो है ज्ञानपीठ अवार्ड यानी कि ज्ञानपीठ पुरस्कार और चौथा है सरस्वती सम्मान। 2019 में जो है हिंदी में दिया गया है नंद किशोर आचार्य को, जिनकी कविता छीलते हुए अपने जो है काफ़ी फेमस है। और कांग्रेस के दूसरे लीडर जो है अंग्रेजी में, अंग्रेजी के लिए दिया गया है शशि थरूर को। और इनकी जो एक फेमस पुस्तक है उस, उसका नाम उसके लिए दिया गया है एन एरा ऑफ डार्कनेस।
और व्यास सम्मान जो है नरीसा शर्मा, जिनकी एक फेमस उपन्यास है कागज़ के नाव, उस उनके लिए दिया गया है। और 2018 का जो 28वां था वो ललिधर जुगुड़ को दिया गया है, जिनका कविता संग्रह था जितने लोग उतने प्रेम। और ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है काफ़ी इम्पोर्टेंट है और एग्जामिनेशन पॉइंट से इसमें काफ़ी काफ़ी क्वेश्चंस बनते हैं। देखिए, जो 2019 का जो है ज्ञानपीठ पुरस्कार है वो कौन से नंबर का है ये भी एग्जाम में पूछता है, तो फिफ्टी फिफ्थ जो है है और ये किसको दिया गया है तो अकीतम अचुत्यम को दिया गया है। और ये कहाँ, तो मलयालम भाषा के कवि हैं, मलयालम पोएट हैं। और जो है सरस्वती सम्मान जो है, सॉरी 2018 में जो है इस किसको दिया गया था तो अमिताभ घोष को। और जो है 2017 में किसको दिया गया था तो कृष्णा सोब सोबती को। एग्जाम में जो है ये क्वेश्चंस ज्ञानपीठ पुरस्कार का काफ़ी इंपॉर्टेंट है और जो है ये डेट वाइज जो है मैच द फॉलोइंग में भी आ जाता है, इसलिए जो है ये जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और जो है साहित्य में एक और इम्पोर्टेंट अवार्ड है जिसको हम लोग जो है सरस्वती सम्मान के नाम से जानते हैं। और 2019 का जो सरस्वती सम्मान है वो वासुदेव मोही को दिया गया है और ये सिंधी लेखक हैं और इनका एक फेमस बुक है, पुस्तक है, जिसको हम लोग जो है चेक बुक के नाम से जानते हैं। ज्ञानपीठ अवार्डों की अगर हम लोग बात करें तो ज्ञानपीठ अवार्ड जो है कुल जो है तेईस भाषाओं में दिया जाता है। ज्ञानपीठ अवार्ड जो है कुल तेईस भाषाओं को में दिया जाता है, जिसमें जो भारत की कॉन्स्टिट्यूशन में शेड्यूल आठ में जो बाईस लैंग्वेज हैं वो प्लस जो है इंग्लिश। और जो है ये एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि जो है सबसे पहले जो है किसको दिया गया था, तो जी 1965 में ये स्टार्ट हुआ था और जी शंकर कुरूप को सबसे पहले जो है अवार्डेड किया गया था ज्ञानपीठ अवार्ड से। और जो है ये 2019 में जो है किसको, तो अभी हम लोग ने बात किया था कि जो है फिफ्टी फिफ्थ जो है ज्ञानपीठ अवार्ड जो है अकीतम अचुत्यम नाम्बोदरी को दिया गया है। और जो है ज्ञानपीठ अवार्ड को इंडिया का हाईएस्ट लिटरेचर अवार्ड के नाम से भी जाना जाता है। मतलब भारतीय साहित्य का सबसे सर्वोच्च सम्मान कौन सा है, तो ज्ञानपीठ अवार्ड। ज्ञानपीठ अवार्ड और इनको जो है किस भाषा के लिए दिया गया है? तो ज्ञानपीठ अवार्ड जो है 2019 का जो है मलयालम भाषा के लिए दिया गया है। और जो है ये कौन से नंबर का था? तो फिफ्टी फिफ्थ नंबर का था। अब हम लोग जो है इम्पोर्टेंट इंटरनेशनल लिटरेचरी अवार्ड के बारे में देख रहे हैं और इसमें जो है इम्पोर्टेंट लिटरेचर अवार्ड जो है वो दो खासा इम्पोर्टेंट हैं। एक होता है मैन बुकर अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार, मतलब कि मैन बुकर इंटरनेशनल प्राइज़, और ये अवार्ड जो है 2019 में जोखा अल-हार्थी को, जो कि ओमान की थी, उनके लिए दिया गया था। 2018 में ओल्गा टोकारजुक को दिया गया था। और जो है इनके द्वारा फेमस पुस्तक की कौन सी, तो फ्लाइट्स। इस साल का जो अवार्ड है वो मारिका लुकास रिजवेल्ट को दिया गया है। और ये जो है मारिका लुकास रिजवेल्ट जो है वो Man Booker Prize, Man Booker International Prize जीतने वाली जो है सबसे कम उम्र की महिला हैं। और मैन बुकर प्राइज़ जो है केवल और केवल इंग्लिश भाषा इंग्लिश भाषा के जो उपन्यासकार होते हैं, जो नोवेल या राइटर होते हैं, उनको मिलता है। साथ ही साथ अगर ये लिटरेचर जो है इंग्लिश में नहीं है तो इसका जो ट्रांसलेटर, इसका जो अनुवादक होता है उसको भी मिलता है। तो जो है इस बुक का, ये जो बुक थी फेमस जिसके लिए अवार्ड दिया गया था द डिस्कम्फर्ट ऑफ इवनिंग, उसके जो है जो है ट्रांसलेटर कौन थे? तो मिशेल हचिसन, जिनके, जिनको भी साथ में अवार्ड मिला है। देखिए दो अवार्ड हैं, एक है मैन बुकर इंटरनेशनल प्राइज और एक है Man Booker Prize. Man Booker Prize जो है ये दिया जाता है केवल कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस कंट्री को। मैन बुकर प्राइज जो है केवल दिया जाता है किसको? तो कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस कंट्री को। और इस साल का मैन बुकर अवार्ड मतलब 2019 का मैन बुकर प्राइज जो है जो है मार्गेटा एटवुड, जिनकी जिनकी कृति है, जिनका जो साहित्य है the testament, the testaments and जो दूसरी राइटर हैं बार्निड एवास्ट्रिस्ट, जो कि नाइजीरिया की हैं। इन, इनको जो है, इनकी जो है Nobel girl women and other के लिए दिया गया है। और ये मैन बुकर प्राइज जो दिए जाते हैं वो उन्हीं पर्सन्स को दिए जाते हैं जो मेनली किस किस कंट्री के हैं, तो कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस के हैं। कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस के जो कंट्री हैं वो कौन-कौन से हैं, तो कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस के कंट्री वो कंट्री हैं जिनका कभी ना कभी जो है, कभी ना कभी ब्रिटिश जो है राज किए हों या ब्रिटिश के जो है कॉलोनीज रही हो। तो कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस जो है एक कंट्रियों का ग्रुप है जिस, जो कि फॉर्मली मतलब प्रीवियसली किसी न किसी रूप में ब्रिटिश कॉलोनी का पार्ट रहे हों। और इस कॉमनवेल्थ ऑफ कंट्री को हमको, हम लोग जो है, हम लोग जो है कॉमन वेल्थ ऑफ नेशंस के नाम से भी जानते हैं। और जो है ये इसमें जो है कुल अभी मेंबर कंट्री हैं 54, 54 जो है स्टेट इसके मेंबर हैं। और इसका जो हेडक्वार्टर है, ये एग्जाम में कई बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस या कॉमनवेल्थ कंट्री का हेडक्वार्टर कहाँ है। तो जाहिर सी बात है इसका बेसिक अभी हम लोगों ने बात किया था कि कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस वो नेशंस हैं जिसका कभी ना कभी जो है, जो कभी ना कभी कॉलोनी रही हो ब्रिटिश की, तो ब्रिटिश का जो है हेडक्वार्टर्स मेनली कहाँ पे होते हैं, तो लंदन में। तो जो है कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस का भी जो है हेडक्वार्टर कहाँ है, लंदन में। और जो है कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस का ऑफिशियल लैंग्वेज क्या होगा, तो ऑफिशियल लैंग्वेज होगा इंग्लिश। और जो है इसकी, इसका जो हेड है वो ब्रिटिश क्राउन की जो है क्वीन होती हैं। तो यहाँ पे अभी क्वीन कौन सी हैं, तो queen Elizabeth two, queen Elizabeth two. तो क्वीन एलिजाबेथ टू जो है कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस की अभी भी क्या है, हेड है। अब जो है एक जो है क्वेश्चन आता है कि क्या कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस का इंडिया मेंबर है? तो ऑफकोर्स है, क्योंकि इंडिया जो है मेंबर रहा है, मेंबर जो है कॉलोनी रहा है, रहा है किसका? तो ब्रिटिश का। और पाकिस्तान, तो पाकिस्तान भी कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस का अभी भी क्या है, पार्ट है। और वैसे ही कनाडा भी क्या है, कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस का पार्ट है। और जो है नाइजीरिया, वो भी जो है कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस का पार्ट है। तो इस तरह से मैन बुकर प्राइज जो है दिए जाते हैं वैसे कंट्री के लोगों को, कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस के कंट्री को, और मैन बुकर इंटरनेशनल प्राइज जो है बाकी जो है अदर कंट्रीज़ के लोगों को दिया जाता है। कुछ भारतीय जो है नॉवलिस्ट भी जो है मैन बुकर प्राइज़ को जीते हुए हैं और इंडियन मैन बुकर प्राइज़ के भी जो विनर हैं वो जो है कुल पाँच हैं, जिसमें से आ, पहले हैं वी एस नायपॉल, जिनकी जो फेमस बुक है फ्री स्टेट, अरुंधति राय जिनकी फेमस बुक है a God of small thing, Salman Rushdie जिनकी फेमस बुक है मिडनाइट चिल्ड्रेन, किरण देसाई जिनकी फेमस बुक है the inheritance of loss, Aravind Adiga जिनकी फेमस बुक है द वाइट टाइगर. ये जो है काफ़ी एग्जाम में पूछे जाने वाले क्वेश्चंस हैं, कई बार एग्जाम में आते हैं। और मैन बुकर प्राइज़ विनर्स को अगर पूछेगा तो ये आप जो है जो है ट्रिक से भी याद कर सकते हैं कि जो है बीस आका, यहाँ पे बी जो है बी एस नायपॉल के लिए, एस जो है सलमान रश्दी के लिए, ए अरुंधति राय के लिए, और के जो है किरण देसाई के लिए, और जो है चौथा ए जो है अरविंद अडिगा के लिए है। तो ये एग्जाम में बार बार पूछे जाने वाले क्वेश्चंस हैं, तो जो है इसको याद रखना है कि मैन बुकर प्राइज़ जो है भारतीय कौन-कौन लोग हैं, तो कुल पाँच लोग हैं और इनके द्वारा जो फेमस बुक है उनको भी ध्यान में रखना है। अब हम लोग जो है फिल्म से रिलेटेड जो है कुछ अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कारों की बात कर रहे हैं। तो जो ऑस्कर अवार्ड है 2019 का, टू थाउजेंड सॉरी ट्वेंटी का, वो जो है उस वो जो है सर्वश्रेष्ठ फिल्म की कैटेगरी में किसको दिया गया है, तो पैरासाइट को। अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कारों में आप जो है केवल फिल्म को याद कर सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं। और ये बाफ्टा जो ब्रिटिश एकेडमी द्वारा दिया जाता है उसमें जो है सर्वश्रेष्ठ फिल्म जो है 1970 है, जो कि जो है सर्वश्रेष्ठ फिल्म की कैटेगरी का अवार्ड जीती थी। हम लोग जो है नेशनल अवार्ड की बात यानी राष्ट्रीय जो है फिल्म अवार्ड की बात करते हैं तो सिक्सटी फिफ्थ जो है फिल्म फेयर अवार्ड जो कि 2020 का गुवाहाटी में हुआ था, उसमें जो है सर्वश्रेष्ठ फिल्म जो है गली बॉय को चुना गया था और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता जो है रणवीर सिंह को जो है दिया गया था। गली बॉय को फिल्म फेयर पुरस्कार 2020 में कुल तेरह अवार्ड्स मिले थे और गली बॉय को नॉमिनेटेड भी किया गया था इंडियन ऑस्कर्स के, इंडिया की तरफ से ऑस्कर्स के लिए। अब जो है सिक्सटी सिक्स जो फिल्म फेयर राष्ट्रीय नेशनल फिल्म फेयर अवार्ड है, उसमें जो है सर्वश्रेष्ठ फिल्म जो है किसको दिया गया था? तो हेलोर को, जो कि एक गुजराती फिल्म है। और जो है सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म किसको दिया गया था? तो अंधाधुन को। और जो है सर्वश्रेष्ठ अभिनेता किसको दिया गया था? तो आयुष्मान खुराना को, अभिनेत्री तो कृति सुरेश को, और निर्देशक तो आदित्य धर, जिन्होंने उरी फिल्म बनाई थी। अब जो है आईफा अवार्ड जो है वो दिया गया था, जो है सर्वश्रेष्ठ फिल्म किस की कैटेगरी किसको दी गई थी? तो राजी को, और अभिनेता कौन सा? तो रणवीर सिंह को। तो इस तरह से जो है ये इंटरनेशनल फिल्म है जिनको क्वेश्चन में पूछा जाता है। इनमें से जो है सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट पूछा जाने वाला है भारत का अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव, और जो है कहाँ संपन्न हुआ था ये? तो गोवा में। और इसमें जो है सबसे जो है सर्वश्रेष्ठ फिल्म किसको जो है दिया गया था? तो पार्टिकल्स को दिया गया था। और बाकी जो है सबसे अगर कहा जाए तो इंडिया का जो है हाईएस्ट फिल्म अवार्ड जो है वो कौन सा दिया जाता है? तो दादा साहब फाल्के अवार्ड, जो कि भारतीय सिनेमा का जो है सर्वोच्च पुरस्कार है। और जो है दादा साहब फाल्को फाल्के को father of father of Indian film industry, Dada Saheb Phalke को फादर ऑफ इंडियन फिल्म या इंडियन सिनेमा के नाम से भी जाना जाता है। और यह पुरस्कार जो है।
1969 में स्टार्ट किया गया था भारत सरकार के द्वारा। और ये जो है कौन जो है देता है तो सूचना और प्रसारण मंत्रालय मतलब इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री देती है। और ये जो है पर ईयर दिया जाता है। और ये जो है अवार्ड जो है भारतीय सिनेमा में उत्कृष्ट योगदान करने वाले व्यक्तियों को ही दिया जाता है। और इस साल जो है 2018 के कंट्रीब्यूशन में जो है सबसे जो है इम्पोर्टेंट अवार्ड किसको दिया गया है? दादा साहब फाल्के अवार्ड तो हिंदी फ़िल्मों के महानायक अमिताभ बच्चन को। और सबसे पहले दादा साहब फाल्के आविष्कार अवार्ड किसको दिया गया था? ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो देविका रानी को दिया गया था। और जो है इससे पहले अमिताभ बच्चन से पहले 2017 का दादा साहब फाल्के अवार्ड जो है विनोद खन्ना को दिया गया था। यहाँ पे एक चीज़ और जान लेना ज़रूरी है कि जो दादा साहब फाल में फाल्के फ़िल्म फेस्टिवल है, दादा साहब फाल्के फ़िल्म फेस्टिवल है, वो अवार्ड से अलग है। और ये जो है Dada Saheb Phalke international film award के नाम से भी जाना जाता है, जो कि स्टार्ट हुआ था 2011 से 2011 से। और जो है इसका मिशन था to celebrate cinema and work aspirations of young independent professionals film makers को। तो जो है जो है यंग फ़िल्म मेकर्स को ये प्रमोट करने के लिए अवार्ड शुरू किया गया था। और जो है इसको हम लोग किस नाम से जानते हैं तो दादा साहब फाल्के फ़िल्म फेस्टिवल के नाम से जानते हैं। और जो है इस साल का दादा साहब फाल्के फ़िल्म या Dada Saheb Phalke international film festival जो है जो है कहाँ ऑर्गेनाइज किया गया था तो मुंबई में और 20 फरवरी जो है 2020 को। और इसमें जो है सुपर थर्टी जो फ़िल्म है, सुपर थर्टी जो फ़िल्म है उसके जो है नायक ऋतिक रोशन को दिया गया था और बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया था इनको। और इस फ़िल्म को डायरेक्टर किया, डायरेक्टेड किया गया है किसके द्वारा तो विकास बहल के द्वारा। इसके अलावा जो है दिया मिर्ज़ा को बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड दिया गया था और इनको जो है एक वेब सीरीज़ काफ़ी के लिए जो है ये अवार्ड दिया गया था। तो सुपर थर्टी की नायक ऋतिक रोशन और जो है काफिर की नायिका जो कि एक वेब सीरीज है दिया मिर्ज़ा को दिया गया है कौन सा अवार्ड तो Dada Saheb Phalke international film award. अब हम लोग जो है बात कर लेते हैं अवार्डों में जो है प्राइम मिनिस्टर मोदी को। तो प्राइम मिनिस्टर मोदी को भी बहुत सारे अवार्ड जो है मिले हैं। इनमें से जो है दो अवार्ड काफ़ी इम्पोर्टेंट हैं। एक जो है रूस के दिया जाने, रूस के द्वारा दिया जाने वाला Order of the Saint Andrews Apostle, जो कि रूस का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, और जायद मेडल जो कि यूएई का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। और भी जो है अवार्ड दिया गया था, जैसे champion of the earth award है ना, यूएन के द्वारा। और जो है अचीवमेंट अगर हम लोग नरेंद्र मोदी का देखते हैं तो इसमें जो है टाइम मैगजीन का जो जो है रीडर्स पोल्स का जो अवार्ड था 2016 में, वो वो जीता था नरेंद्र मोदी ने। और जो है और फोर्ब्स मैगजीन फोर्ब्स मैगजीन जो कि जो है काफ़ी फेमस मैगजीन है, उसमें ten most powerful people in the world list 2018 में नरेंद्र मोदी को शामिल किया गया था। तो ये इम्पोर्टेंट अवार्ड्स हैं और जो है ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दिए गए हैं, जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट है। अब देखिए, हम लोग जो है बात करने जा रहे हैं कौन सा, तो जो है खेल संबंधित पुरस्कार। और जो है खेल संबंधित पुरस्कार में सबसे पहली बात आती है कौन सी, तो जो है लॉन टेनिस की। और इस लॉन टेनिस के जो सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार है उसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, तो ग्रैंड स्लैम। और एक ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिताएं कुल कितनी होती हैं, तो चार। सबसे पहले होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन, दूसरा फ्रेंच ओपन, तीसरा विम्बलडन और चौथा जो होता है वो यूएस ओपन। मेल सिंगल्स का जो है पुरस्कार है वो दो ही नाम याद रखने हैं, जो है ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 का जो अवार्ड है वो नोवाक जोकोविच जो कि सर्बिया के प्लेयर हैं, और उसके बाद जो है 2019 का जो फ्रेंच ओपन था वो राफेल नडाल के द्वारा के द्वारा जीता गया था, और विम्बलडन जो है वो नोवाक जोकोविच के द्वारा, और फिर से पुरुष का जो है सिंगल्स जो है यूए यूएस ओपन का जो है राफेल नडाल ने। तो यहाँ पे जो है याद रखना है नो राफेल, नो राफेल, यानी कि नोकोक जब नो, नोवाक जोकोविच, राफेल नाडेल, नोवाक जोकोविच, राफेल नाडेल। देखिए सबसे पहले अगर ग्रैंड स्लैम जो है प्रतियोगिता है इसको हम लोग ध्यान में रखें तो देखिए सबसे पहला होता है कौन सा, तो ऑस्ट्रेलियन ओपन, दूसरा होता है फ्रेंच ओपन, तीसरा होता है विम्बलडन और चौथा होता है चौथा होता है कौन सा, तो यूएस ओपन। सबसे ओल्डेस्ट कौन है, तो विम्बलडन।
और जो है क्वेश्चन आते हैं तो देखिए सबसे पहले जो है हम लोग देख रहे हैं कि हार्ड कोर्ट पे कौन हो रहा है। तो हार्ड कोर्ट पे होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन, उसके बाद जो है फ्रेंच ओपन होता है जो कि क्ले कोर्ट है ना, क्ले कोर्ट पे है। और जो है उसके बाद जो है ग्रास कोर्ट पे विम्बलडन, विम्बलडन जो होता है वो जो है ग्रास कोर्ट पे होता है। और अगेन हार्ड कोर्ट पे कौन सा होता है तो यूएस ओपन। देखिए ग्रैंड स्लैम जो है प्रतियोगिताएँ जो है टेनिस की, उसको याद रखने के लिए हम लोग जो है अगर वेस्ट टू सॉरी हम लोग जो है ईस्ट टू वेस्ट चलें अपने मैप में, वर्ल्ड्स मैप में ईस्ट टू वेस्ट चलें तो सबसे पहले आएगा कौन सा, ऑस्ट्रेलिया। तो यहाँ पे हो गया कौन सा, ऑस्ट्रेलियन ओपन। दूसरा तो कौन सा हो जाएगा, फ्रेंच, फ्रेंच ओपन। और तीसरा तो आप इधर आ जाएंगे तो इंग्लैंड में, मतलब कि कौन सा, विम्बलडन। और लास्ट में सबसे साल के लास्ट में वेस्ट में कौन सा है तो यूएसए, तो यूएस ओपन। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन सबसे पहले होता है और ये हार्ड कोर्ट पे होता है। फिर क्ले कोर्ट पे होता है कौन सा, फ्रेंच ओपन। और फिर ग्रीन कोर्ट पे कौन सा होता है तो विम्बलडन। और जो है यूएस ओपन तो सबसे लास्ट में हो रहा है और जो है वो भी कैसा हो रहा है तो कैसे, तो हार्ड कोर्ट पे। तो देखिए याद रखने के लिए हम लोग क्या बोल रहे हैं, हार्ड कोर्ट में, फिर क्ले कोर्ट में, फिर ग्रीन कोर्ट में और फिर फिर से जो है हार्ड कोर्ट। देखिए याद रखने के लिए हम लोग क्या बोल रहे हैं कि ऑस्ट्रेलिया में ज़मीन हार्ड थी, पिच जो सॉरी कोर्ट जो है वो क्या था, हार्ड था। उसके बाद जो है गीला हो गया कहाँ पे, तो फ्रांस में, तो हो गया कैसा, तो क्ले कोर्ट हो गया। और जो है उसके बाद जो है गीला हो गया, उसके बाद ग्रास आ गया, मतलब ग्रीन हो गया, तो मतलब विम्बलडन में कैसा, मतलब कि कहाँ पे, तो जो है इंग्लैंड में कैसा हो गया, ग्रीन कोर्ट। और फिर अगेन ग्रीन के बाद कैसा हो जाएगा, तो यूएस में हार्ड कोर्ट। तो इस तरह से भी हम लोग याद कर सकते हैं कि आप ईस्ट टू वेस्ट जाइए और ईस्ट टू वेस्ट में जो है पहले हार्ड होगा, फिर क्ले होगा, फिर ग्रीन होगा और फिर से हार्ड होगा। और जो है सबसे पहले होगा वर्ल्ड जो है जनवरी में कौन सा, ऑस्ट्रेलियन ओपन, फिर उसके बाद फ्रेंच ओपन, फिर विम्बलडन और फिर कौन सा होगा, यूएस ओपन। अब देखिए इस साल का जो यूएस ओपन है उसकी अगर हम लोग बात करें तो यूएस ओपन का जो मेन सिंगल टाइटल है 2020 का, उसको जीता है ऑस्ट्रेलिया के डोमिनिक थीम्स ने, डोमिनिक थीम ने, जो कि 27 वर्ष के हैं। और जो है वोमेंस का जो टाइटल है वो जीता है किसने, तो नोआमी ओसाका ने, और जो है ये जापान की हैं। तो जो है हम लोग ने एक देख लिया था आपको कौन सा, तो ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 का, और एक जो है हम लोग देख रहे हैं कौन सा, तो यूएस ओपन है ना 2020 का। बाकी जो है फ्रेंच ओपन जो है काफ़ी कोविड की वजह से लेट स्टार्ट हुआ और जो है विम्बलडन इस साल जो है कैंसिल हो चुका है। कोविड की वजह से इस साल विम्बलडन विम्बलडन नहीं हो रहे हैं। बाकी जो है फ्रेंच ओपन जो है मई जून के महीने में होता है, तो मई जून के महीने में नहीं बल्कि जो है अभी अक्टूबर में हुआ है। और इस अक्टूबर में फ्रेंच ओपन के जो विजेता हैं वो कौन से हैं, तो मेन के सिंगल मेन सिंगल के कौन से, तो राफेल नडाल। और राफेल नडाल ने जो है नोवाक जोकोविच को हराया था। इससे पहले जो ग्रैंड स्लैम सिंगल्स का खिताब था वो सबसे पहले जो है सबसे ज़्यादा किसने जीता था, तो रोजर फेडरर ने कुल 20 बार। और जो है राफेल नडाल ने जो है जीता था कितनी बार, तो कुल 19 बार। अब जब फ्रेंच ओपन हो चुका है और फ्रेंच ओपन के जो विनर हैं वो राफेल नडाल हैं, तो अब जो है एक और जुड़ गया है और इसलिए जो है वो रोजर फेडरर की अब क्या कर चुके हैं, तो बराबरी कर चुके हैं। तो अब जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सबसे ज़्यादा ग्रैंड स्लैम जीता था रोजर फेडरर ने, और इस साल 2020 में जो है राफेल नडाल ने फ्रेंच ओपन को जीत करके जो है बराबरी कर ली है किसकी, किसकी, तो रोजर फेडरर की। और जो है राफेल नडाल को हम लोग और किस नाम से जानते हैं, तो king of clay, clay court, यानी कि जो है फ्रेंच ओपन, फ्रेंच ओपन जो कि क्ले कोर्ट में होता है, वो जो है लगभग लगभग जो है हर साल जो है कौन जीतता है, तो राफेल नडाल रिकॉर्ड रहा है, इसलिए जो है इनको हम लोग किंग ऑफ क्ले भी बोलते हैं। और जो है राफ राफेल नडाल ने इस साल किसकी बराबरी कर ली है, तो रोजर फेडरर की।
और क्वेश्चन आएगा कि राफेल नडेल जो है वो कहाँ के जो है हैं तो स्पेन के हैं। राफेल नडेल कहाँ के हैं? तो स्पेन के हैं। और इनको क्या बोलता है? तो किंग ऑफ क्ले। और इस साल जो है इन्होंने बराबरी कर ली है जो है किसकी? तो रोजर फेडरर की। तो it's a party time for Roger Federer and Rafael Nadal. 2020 में जो है दोनों ने 20-20 जो है जीत लिया है। तो ये रोजर फेडरर रोजर फेडरर और राफेल नडेल जो है अब 2020 में जो है 20-20 ग्रैंड स्लैम जीते हुए लोग हैं। तो इस जो है इम्पोर्टेंस को याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, एग्जाम में जो है बहुत ही जो है पूछे जाने के चांसेस हैं। अब हम लोग जो है अपने जो है नेशनल अवार्ड्स की बात करने जा रहे हैं। तो भारत का जो नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड है गांधी खेल अवार्ड, उसके साथ साथ जो नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड हैं वो कौन से हैं? तो Arjun award, Dronacharya award, Dhyanchand award, राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार, Maulana Abul Kalam Azad trophy, Tenzing Norgay national adventure award. Tenzing Norgay जो है नेपाली इंडियन थे, ये जो है एक, एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है, इसको याद रखिएगा। तेंजिंग नोर्गे जो है नेपाली इंडियन हैं और जो है ये ने एक कारनामा कर दिखाया था 29 मई 1953, 1953 को को ये जो है पहुंच गए थे कहाँ पे? तो माउंट एवरेस्ट पे। और जो है किसके साथ पहुंचे थे? तो एडमंड हिलेरी और जो है ये कहाँ के हैं? तो न्यूजीलैंड के हैं। तो याद रखिएगा जो है तेंजिंग नोर्गे जो है एडमंड हेरली के साथ जो है 29 मई 1953 को जो है कहाँ पहुँच गए थे? तो फतह कर लिया था कहाँ? तो माउंट एवरेस्ट को। जो है इसलिए जो है इनके नाम से जो है एडवेंचर अवार्ड के नाम से भी जो है भारत में जो है नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड्स को शामिल किया गया। तो हम लोग सबसे पहले बात करने जा रहे हैं जो भारतीय खेलों का सर्वोच्च पुरस्कार है, जिसको हम लोग जो है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के नाम से भी जानते हैं। और ये जो है किसको दिया गया है? 2019 का 2019 का तो बजरंग पूनिया को और जो है किसको दिया गया है तो दीपा मलिक को। इसके अलावा जो है हम लोग क्या बोल रहे हैं कि ये राजीव गांधी अवार्ड जो है हाईएस्ट हाईएस्ट स्पोर्ट्स अवार्ड है और ये किसके द्वारा दिया जाता है तो मिनिस्ट्री ऑफ यूथ अफेयर्स। और जो है इस साल का 2020 का राजीव गांधी जो खेल रत्न अवार्ड है वो कुल पाँच लोगों को दिया गया है, जिनमें से पहले हैं रोहित शर्मा, दूसरे हैं मरियप्पन, तीसरे है मनिका बत्रा, चौथे जो है विनेश फोगाट और पांचवी जो है रानी रामपाल जो कि कैप्टन है कहाँ की तो नेशनल वुमेन्स हॉकी टीम की। और जो है इन, इनके रिलेटेड जो है डिसिप्लिन्स हैं वो कौन कौन से हैं तो रोहित शर्मा का क्रिकेट, श्री मरियप्पन का जो है पैरा एथलीट, मनिका बत्रा का टेबल टेनिस, मिस विनेश फोगाट का जो है वे, वेटलिफ्टिंग और जो है और रानी रामपाल का कौन सा तो हॉकी। तो एग्जाम में ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनेंगे और इनकी डिसिप्लिन्स ज़रूर याद रखिए। हाँ, जो है सबसे ज़्यादा इसमें ये भी इम्पोर्टेंट अवार्ड होगा कि जो है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड कब स्टार्ट किया गया था, तो जो है नाइनटीन नाइन्टी वन में जो है स्टार्ट किया गया था कौन सा, तो राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड। और सबसे पहले और जो है सबसे पहला अवार्ड दिया गया था किसको, तो जो है चेस के इम्पोर्टेंट जो है सबसे खिलाड़ी हैं कौन से, तो विश्वनाथन आनंद को। और अब से कुल लेकर के कितने लोगों को मिल चुका है, तो 38 लोगों को मिल चुका है। और जो है इस साल जो है फेमस पर्सन कौन है, तो रोहित शर्मा। और क्रिकेटर्स की बात करें तो रोहित शर्मा जो है चौथे क्रिकेटर हैं जिनको जो है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड दिया गया है। इससे पहले जो है तीन लोगों और कौन-कौन से, तो सचिन तेंदुलकर, महेंद्र सिंह धोनी और विराट कोहली को भी ये अवार्ड दिया जा चुका है। इस साल के अवार्ड में खास बात रही कि जो है पाँच लोगों को पहली बार राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड दिया गया है और इसमें से जो है उनतीस साल में दूसरी बार जो है तीन महिलाओं, तीन महिला खिलाड़ियों को ये अवार्ड दिया गया है। इससे पहले साल 2016 में पीवी सिंधु, साक्षी मलिक और दीपा कर्माकर को ये अवार्ड जो है दिया गया था। और इस साल जो है रानी रामपाल, इस साल जो है रानी रामपाल, विनेश फोगाट और मनिका बत्रा को ये दिया गया है। और जो है इसमें एक ख़ास बात ये है नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड में कि जो है ये जो है 27 लोगों को जो अर्जुन अवार्ड है उसमें कुल 27 लोगों को दिया गया है अर्जुना अवार्ड, और जो है फाइव लोगों को, पाँच लोगों को जो है द्रोणाचार्य अवार्ड दिया गया है एज ए कोच। तो फाइव कोचेस को जो है द्रोणाचार्य अवार्ड के नाम से द्रोणाचार्य अवार्ड भी दिया गया है। देखिए द्रोणाचार्य जो है पुरस्कार जो है किसको दिया जाते हैं तो जो है कोचेस को। और जो है जो पै, पैरा एथलीट हैं मरियप्पन, उनको जो है वो थर्ड इंडियन पैरा एथलीट हैं। इससे पहले जो है खेल रत्न अवार्ड जो है पैरा ओलंपिक मेडलिस्ट जो है देवेंद्र झिझरिया और जो है दीपा मलिक को दिया गया था। अब जो है ये जो नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड हैं वो जो है 29 अगस्त को दिया जाते हैं और आपको पता है कि 29 अगस्त जो है इंडियन नेशनल स्पोर्ट्स डे के रूप में मनाया जाता है। और जो है ये मेजर ध्यानचंद का जो है क्या है तो बर्थडे है। देखिए ध्यानचंद जो है इम्पोर्टेंट जो है टेनिस प्लेयर रहे हैं हमारे देश के, जो जिनका जो है बर्थ जो है 1905 में इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में हुआ था। और जो है इन्होंने जो है तीन जो है ओलंपिक्स में जो है मेडल्स को भारत को दिलवाई थी 1928 में, 1932 में और 1936 में। और इन्हीं के जो है बर्थडे को जो है हम लोग जो है 2012 में जो है सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो है खेल दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया था। तो ये एक एग्जाम में इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों की घोषणा जो है राष्ट्रीय खेल दिवस के के दिन की जाती है, जो कि मेजर ध्यानचंद का बर्थडे है और ये वही जो है उनतीस अगस्त को मनाया जाता है। अब हम लोग जो है आईसीसी अवार्ड की बात करने जा रहे हैं। आईसीसी अवार्ड क्रिकेटर्स को दिया जाता है। अब आईसीसी में जो है cricketer of the year award जो दिया गया है वो बेन स्टोक्स को दिया गया है। बेन स्टोक्स जो है ऑलराउंडर हैं इंग्लैंड के इंग्लैंड के और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, इसलिए याद रखना है बेन स्टोक्स को जो है cricketer of the year award दिया गया है किसके द्वारा, तो आईसीसी के द्वारा। इसके अलावा जो है तीन भारतीय लोगों को, जिसमें से वनडे इंटरनेशनल के जो है किसको दिया गया है तो रोहित शर्मा को। स्पिरिट ऑफ द क्रिकेट किसको दिया गया है तो विराट कोहली को। और टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में जो है सबसे सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने के लिए दीपक चाहर को भी दिया गया है। तो आईसीसी अवार्ड में कुल तीन भारतीयों को नामित किया गया है, जिसमें से रोहित शर्मा, विराट कोहली और दीपक चाहर हैं। इसके अलावा जो है टेस्ट क्रिकेट का एक इम्पोर्टेंट जो है प्लेयर है पैट कमिंस, जो कि ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करते हैं, उनको भी आईसीसी का अवार्ड दिया गया है। इसके अलावा जो बीसीसीआई का अवार्ड है 2019 का, वो पॉली उमरगिर प्राइज़ जो है जसप्रीत बुमराह को दिया गया है। सी के नायडू जो है के श्रीकांत को दिया गया है। और बीसीसीआई का सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाने वाला लाइफ टाइम अचीवमेंट आविष्कार पुरस्कार जो है वो किसको दिया गया है तो अंजुम चोपड़ा को दिया गया है। अंजुम चोपड़ा जो है जो है फर्स्ट फीमेल थी जिन्होंने सेंचुरी लगाया था, हंड्रेड लगाया था इन ओडीआई। क्वेश्चन एग्जाम में ये भी जो है जीके से रिलेटेड पूछा जाता है कि जो है फर्स्ट पर्सन जिन्होंने सेंचुरी लगाई थी इंडिया की तरफ से, वो जो है कौन थे, तो लाला अमरनाथ। और इन्होंने सेंचुरी लगाई थी किसमें, तो टेस्ट में, टेस्ट क्रिकेट में। दूसरा जो है कपिल देव थे, जो पहले भारतीय थे जिन्होंने वो ODI one day international match में जो है पहली सेंचुरी लगाई थी। और तीसरे जो हैं वो हैं सुरेश रैना। और सुरेश रैना ने जो है टी ट्वेंटी में 2010 में सेंचुरी लगाई थी। पहला भारतीय जो है टी ट्वेंटी मैचों में किसने सेंचुरी लगाई थी, तो सुरेश रैना ने। तो ये जो है काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम में जो है पूछा जाएगा जो है, इसलिए याद रखिएगा। सुरेश रैना इस साल जो है अपने रिटायरमेंट की घोषणा भी कर चुके हैं, इसलिए भी ये पूछा जा सकता है कि ऐसा कौन सा जो है प्लेयर है जिसने जो है टी ट्वेंटी मैचों में है ना भारत की तरफ से पहली बार सेंचुरी मारा था, तो वो हो गए सुरेश रैना।
इसके बाद हम लोग जो है 2019-20 में जो प्रमुख जो है मेन राष्ट्रीय खेल जो हुए हैं, जो नेशनल गेम का जो आयोजन हुआ है उसको देखने जा रहे हैं। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट जो है काफ़ी एग्जाम्स में पूछा गया है कौन सा, तो Khelo India youth game. Khelo India youth game जो है कहाँ हुआ था, तो गुवाहाटी आसाम में हुआ था। और इसमें जो फर्स्ट प्लेस था वो किसका था, तो महाराष्ट्र का। सेकेंड प्लेस किसका था, हरियाणा का। और थर्ड प्लेस किसका था, तो दिल्ली का। ये एग्जाम में खूब जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और जो है इसके बाद जो है कुछ इंपॉर्टेंट जो है क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जैसे देवधर ट्रॉफी क्रिकेट से रिलेटेड है, क्रिकेट से रिलेटेड है। और जो है जो है ये कहाँ पे हुई थी, तो रांची में। और मुश्ताक अली ट्रॉफी जो है क्रिकेट से रिलेटेड है। और इसमें जो है मेनली वो प्लेयर खुलते हैं जो कि रणजी ट्रॉफी में खेलने वाले प्लेयर जो है ये जो है ही भाग लेते हैं। तो ये टी ट्वेंटी गेमों का है और ये ऑर्गेनाइज होता है किसके द्वारा, तो बाई बीसीसीआई के द्वारा। और बीसीसीआई जो है इसमें रणजी ट्रॉफियों के जो प्लेयर हैं उनको आयोजित करती है। तो टी ट्वेंटी है ना अमोंग रणजी ट्रॉफी टीम। और जो है इसके विजेता कौन है, तो जो है कर्नाटक। वैसे ही जो है जो है विजय हजारे जो ट्रॉफी है ये भी क्रिकेट से रिलेटेड है। और जो है इसको जो है बीसीसीआई के द्वारा आयोजित किया जाता है अमोंग जो है रणजी ट्रॉफी टीम्स में। और जो है ये एक तरह से ओडीआई मैचेस है। तो रणजी ट्रॉफी एक्चुअली में टेस्ट मैच के है और उसके बाद जो है उसी का जो टी ट्वेंटी वर्जन है वो है सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी और उसका जो ओडीआई वर्जन है उसका है विजय हजारे ट्रॉफी। और इसके साथ साथ जो है हम लोग देख रहे हैं कौन सा, तो pro kabaddi league, pro kabaddi league जो है आईपीएल के तर्ज पे शुरू किया गया था, लेकिन जो है इस साल जो है कोविड के चलते मतलब 2020 में जो है ये कैंसिल है। और 2019 में ये हुआ था अहमदाबाद में और इसको जीता था बंगाल वॉरियर्स ने। दिलीप ट्रॉफी जो कि क्रिकेट से रिलेटेड है वो आयोजन हुआ था बेंगलोर में, जिसको जीता था इंडियन रेड टीम में। और जो संतोष ट्रॉफी जो है वो किससे रिलेटेड है, तो फुटबॉल से रिलेटेड है।
फुटबॉल से रिलेटेड है। और ये इसके विजेता कौन थे? तो सर्विसेज थे। और जो है डूरंड कप जो है ये भी किससे रिलेटेड है? ये भी एग्जाम में खूब क्वेश्चन पूछता है, तो ये भी फुटबॉल से रिलेटेड है। और इसको किसने जीता था? तो गोकुलम केरला की टीम ने। और इसका आयोजन कहाँ हुआ था? तो कोलकाता में। अब जो है इम्पोर्टेंट है कौन सा, तो इस साल सॉरी 2019 का जो बारहवां आईपीएल था, मतलब कि इंडियन प्रीमियर लीग, उसका जो है फाइनल मैच कहाँ हुआ था? तो हैदराबाद में। और इसकी जो है विजेता टीम कौन थी? तो मुंबई इंडियन। और इस साल का जो आईपीएल है वो अभी चल रहा है और ये कहाँ पे हो रहा है? तो यूएई में। देखिए इससे पहले भी जो है आईपीएल आईपीएल हुआ है आउटसाइड इंडिया, आईपीएल ऑर्गेनाइज हुआ है आउटसाइड इंडिया। वो जो है कब कब हुआ है एग्जाम में एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन जाएगा। तो देखिए 2009 में, मतलब कि 2009 में जो है आईपीएल हुआ था साउथ अफ्रीका में। और उसके बाद जो है 2014 में यूएई में, यूनाइटेड अरब अमीरात में। और फिर से इस साल कोविड की वजह से 2020 में फिर से कहाँ पे हो रहा है? तो यूएई में। तो ये जो है इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछेगा, इसलिए ध्यान रखिएगा। और जो है रणजी ट्रॉफी जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट है, इसका फाइनल हुआ था नागपुर में और इसकी जो है विजेता टीम कौन सी है? तो विदर्भ की। और ईरानी ट्रॉफी भी किससे रिलेटेड है? तो क्रिकेट से। अब देखिए जो अदर जो इम्पोर्टेंट खेल हुए हैं उनको हम लोग देखने जा रहे हैं, तो उसमें जो है एक क्वेश्चन आएगा कि एशियन गेम, एशियन गेम का जो एटीनथवां वर्जन है, अठारहवां जो हुआ था वो कहाँ हुआ था? तो जकार्ता में। और जो है सबसे पहले एशियन गेम कहाँ हुए थे? तो 1951 में, और वो कहाँ हुए थे? तो दिल्ली में। ये काफ़ी अब में पूछे जाने वाला क्वेश्चन है। और 2022 का जो एशियन गेम होगा वो कहाँ पे होगा? तो हांगझू में, जो कि कहाँ पे है? चाइना में। तो ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा। अच्छा, दो दो हज़ार अठारह में जो एशियन गेम हुआ है इसमें जो फर्स्ट प्राइज है वो किसको मिला है? तो चीन को। एशियन गेम का विजेता जो है कौन रहा है? तो चीन। दूसरा स्थान किसने का है? तो जापान और दक्षिण कोरिया ने कंबाइंड रूप से। और तीसरा स्थान किसका रहा है? सॉरी, भारत का स्थान जो रहा है वो कौन सा? तो आठवां।
इसके अलावा जो है हम लोग कौन सा देख रहे हैं तो जो है ओलंपिक गेम। ओलंपिक के गेम जो है रियो डी जी जेनेरियो में हुआ था, जिसको हम लोग रियो ओलंपिक के नाम से भी जानते हैं। और जो है ये कहाँ हुआ था, कब हुआ था, तो 2016 में। और ये कौन सा वर्जन था, तो थर्टी फर्स्ट। और इस ओलंपिक में जो है सबसे पहला स्थान किसका था, तो अमेरिका का था, कुल 121 पदकों के साथ। दूसरा स्थान ब्रिटेन और चीन का कंबाइंड रूप से था। भारत का ओलंपिक में कौन सा स्थान था, तो 67 जो है स्थान था। भारत ने कुल जो है दो पदक जीते थे, जिसमें एक सिल्वर था और एक जो है ब्रॉन्ज मेडल था। तो कुल जो है दो मेडल थे भारत के पास, एक सिल्वर और एक ब्रॉन्ज। कब, तो रियो ओलंपिक 2016 में। और जो है ओलंपिक के जो है फ्लैग बियरर कौन थे? देखिए जब जो है खेल का जो है आरंभ होता है और समापन होता है तो उसमें जो है फ्लैग बियरर होते हैं। मतलब समापन समारोह में भारत का झंडा उठा के कौन हिस्सा लिया था। और तो देखिए जो स्टार्ट होता है उसमें एक पुरुष होता है, तो अभिनव बिंद्रा जो है ओपनिंग सेरेमनी में थे और जो क्लोजिंग सेरेमनी थी उसमें साक्षी मलिक थी। तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है एग्जाम में ये क्वेश्चन बहुत ही जो है कॉमन है, एग्जाम में पूछा जाता है, इसलिए ध्यान रखना है कि जो है फ्लैग बियरर जो है मेल होता है ओपनिंग सेरेमनी का और फीमेल होती है क्लोजिंग सेरेमनी का। तो 2018 में कौन थे? अभिनव बिंद्रा थे ओपनिंग सेरेमनी का, और क्लोजिंग सेरेमनी की कौन थी? तो साक्षी मलिक। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और पहला स्थान किसका था? तो अमेरिका का। अब हम लोग जो है शीतकालीन ओलंपिक जो है उसी साल होते हैं और वो कहाँ हुआ था? तो योंगचुक में, जो कि दक्षिण कोरिया में है। उसमें जो है पहला स्थान किसको था? तो नॉर्वे को, दूसरा और तीसरा जर्मनी और कनाडा को, और भारत को, भारत कोई भी पदक जो है नहीं जीत पाया था। अब जो है राष्ट्रमंडल खेलों की बात करते हैं, कॉमनवेल्थ गेम्स की बात करते हैं, तो इक्कीसवां जो कॉमनवेल्थ गेम था वो गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया में हुआ था और जो है जो है क्वींसलैंड ऑस्ट्रेलिया में हुआ था। और जो है होस्ट सिटी थी वो कौन सी? तो गोल्ड कोस्ट। और जो है इसमें कुल कितनी टीमों ने भाग लिया था? तो सेवेंटी वन जो है कॉमनवेल्थ की टीमों ने भाग लिया था। और कॉमनवेल्थ गेम में सबसे पहला जो स्थान था वो किसको मिला था? तो ऑस्ट्रेलिया को। और दूसरा स्थान किसको मिला था? तो इंग्लैंड को। भारत का जो है स्थान कौन सा था? ये इम्पोर्टेंट है, काफ़ी एग्जाम में पूछा भी गया है। तो भारत का जो है तीसरा स्थान था। और भारत को कुल कितने जो है अवार्ड मिले थे, कुल कितने पदक मिले थे? तो जो है 66 जिसमें से 26 जो है गोल्ड मेडल थे और जो है ये सिल्वर मेडल जो है 20 थे और जो है 20 कौन थे? तो जो है कांस्य पदक यानी कि ब्रॉन्ज मेडल थे। तो ये एग्जाम में काफ़ी क्वेश्चन पूछा जाएगा। और जो है इसके बाद जो है twenty first FIFA world cup जो हुआ था वो कहाँ हुआ था? रूस में, जिसको हम लोग अभी नीचे भी देखेंगे। इसका जो जो विजेता था वो कौन था? फ्रांस। और उप विजेता कौन था? क्रोएशिया। और जो है जो है मेल्स हॉकी, मेंस हॉकी और वुमेन्स हॉकी की बात करने जा रहे हैं तो देखिए सबसे पहले देख रहे हैं 2018 का जो वुमेन्स हॉकी कप था, वो वुमेन्स हॉकी का वर्ल्ड कप था, वो होस्ट हुआ था किसके द्वारा? तो इंग्लैंड के द्वारा। और इसकी होस्ट सिटी कौन थी? तो लंदन। और इसका चैंपियन कौन था? तो नीदरलैंड। तो मेंस हॉकी वर्ल्ड कप जो है लंदन में हुआ था, मतलब कि होस्ट कंट्री इंग्लैंड थी और इसका चैंपियन था नीदरलैंड और इसका रनर अप था आपको आयरलैंड। और एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जो मेंस हॉकी वर्ल्ड कप है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मेंस हॉकी वर्ल्ड कप जो हुआ था वो कहाँ हुआ था? तो मेंस हॉकी वर्ल्ड कप हुआ था आपको इंडिया के इंडिया में, और ये कहाँ हुआ था? भुवनेश्वर में, मतलब कि ओडिशा में। तो जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और जो है एग्जाम में जो है पूछे जाने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। और इसका चैंपियन कौन था? मेंस हॉकी वर्ल्ड कप का चैंपियन कौन था? तो बेल्जियम था। और इसके रनर अप कौन थे? सेकेंड पोजीशन कौन था? तो नीदरलैंड का था। तो एग्जाम में ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नीदरलैंड का मेंस जो है हॉकी कप का सेकेंड पोजीशन था, लेकिन जो है वुमेंस में जो है नीदरलैंड क्या था? चैंपियन था। तो ये जो है एग्जाम में पूछे जाने वाला क्वेश्चन है। इसके अलावा जो है हम लोग वर्ल्ड कप की बात कर रहे हैं, किसकी? तो फीफा वर्ल्ड कप की। देखिए जो है फीफा जो है इंटरनेशनल एजेंसी है, वर्ल्ड कप को ऑर्गेनाइज करती है फुटबॉल की। और जो है ये फ्रेंच में भाषा में इसका फुल फॉर्म है federation international de football association. English में बोलते हैं क्या? International federation of association of football. और जो है ये फाउंडेड हुई थी 1904 में और फाउंडेड हुई थी कहाँ पे? तो पेरिस में। और अभी इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ है? ज्यूरिक में। और ज्यूरिक कहाँ है? तो स्विट्ज़रलैंड में। फीफा वर्ल्ड कप जो हुआ है 2018 में, उसका जो है विनर कौन है? तो विनर है जो है फ्रांस। और सबसे ज़्यादा फीफा वर्ल्ड कप जो है किसने जीता है? तो सबसे ज़्यादा number of time FIFA world cup जीता गया है ब्राज़ील के द्वारा, कुल पाँच बार। और जो है इटली के द्वारा जो है कितनी बार? तो चार बार। अब फ्रांस जो है इससे पहले 2018 से पहले कब जो है जीता था? तो 1988 में। तो इस साल जो है 2018 में जब जीत गया तो अब जो है कुल दो बार जो है फ्रांस जीत चुका जीत चुका है और किसकी बराबरी किया है तो उरुग्वे की। तो एग्जाम में क्वेश्चन है, इसलिए याद रखिएगा। फीफा वर्ल्ड का जो फ्रांस है वो, वो जो है विनर है कौन? फ्रांस। और जो को विनर है मतलब जो फर्स्ट रनर अप है वो कौन है? तो क्रोएशिया। अब जो है हम लोग मेंस जो है हॉकी वर्ल्ड कप की बात कर रहे हैं तो मेंस हॉकी वर्ल्ड का जो ऑर्गेनाइजर है उसको हम लोग बोलते हैं कौन सा? International hockey federation FIH। यहाँ पे एब्रीविएट जो है ऐसे है एफआईएच और उसका एब्रीविएट है कौन सा? तो इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन। अब इसका जो है इसकी भी फाउंडेड कहाँ हुआ था? तो पेरिस में, लेकिन इसका जो हेड क्वार्टर है वो लॉशन में है और ये कहाँ पे है? तो लुसियाने कहाँ पे है? स्विट्ज़रलैंड में है। और सबसे इम्पोर्टेंट क्या है कि जो पहला हॉकी वर्ल्ड कप था उसका आयोजन कहाँ कब हुआ था? तो जो है 1971 में और बार्सिलोना में हुआ था। बार्सिलोना स्पेन में है। और जो है इसका विनर कौन था? तो पाकिस्तान। पाकिस्तान सबसे ज़्यादा number of hockey world cup जीता है। पाकिस्तान जो है कुल चार हॉकी वर्ल्ड कप जीता है और भारत अब तक केवल एक बार हॉकी वर्ल्ड कप जीत पाया है 1975 में। और 2018 का जो है हॉकी वर्ल्ड कप हुआ था उसको जो है उसका विनर कौन था? तो बेल्जियम, अभी हम लोगों ने बात किया था। और जो है ऑर्गेनाइजर कहाँ पे, ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइज कहाँ पे हुआ था? तो भुवनेश्वर है ना, मतलब कि उड़ीसा इंडिया में। और बेल्जियम ने किसको हराया था? तो नीदरलैंड को। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी याद रखना है। अच्छा, इंडियन हॉकी टीम की बात करें तो इंडियन हॉकी टीम का जो लोगो है उसमें कुल 24 जो है हॉकी स्टिक्स हैं और जो है इसका निकनेम क्या है? तो मैन इन ब्लू या फिर Bharat army. Indian hockey team जो है उसको हम लोग मैन इन ब्लू या भारत आर्मी के नाम से भी जानते हैं। और जो है इसके जो है अभी कैप्टन कौन है हॉकी टीम के? तो मनप्रीत सिंह। इसके अलावा जो है जो वोमेंस का हॉकी वर्ल्ड कप है, women's FIH hockey world cup इसकी शुरुआत जो है सबसे पहले 1974 में हुई थी और इसको सबसे ज़्यादा बार जीता है नीदरलैंड ने। और जो है नीदरलैंड ने जो है अभी रिसेंटली 2018 में भी जीता हुआ है। और जो है ये 2018 का जो होस्ट कंट्री है वो कौन सा है? इंग्लैंड है। और जो है Indian hockey team, Indian women's hockey team की अगर हम लोग बात करें तो जो है आ, इनको इसका इनका जो निक नेम है इस इसको हम लोग बोलते हैं नववर्णा। और जो है इसकी इनकी जो कैप्टन है कौन सी? तो रानी रामपाल, जिनको जो है अवार्ड भी दिया गया है कौन सा? तो नेशनल जो है राजीव गांधी राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है किसको? तो रानी रामपाल को। अब हम लोग जो है क्रिकेट वर्ल्ड कप की बात कर रहे हैं तो क्रिकेट वर्ल्ड कप जो है आईसीसी के द्वारा आयोजित किया जाता है। और इस बार का जो आयोजन था 2019 का, वो हुआ था कहाँ पे? इंग्लैंड में। और इस बार का जो विनर है वो कौन सा है? तो इंग्लैंड। और इंग्लैंड जो है ये पहली बार जीत रहा है कौन सा? तो क्रिकेट का वर्ल्ड कप। और यहाँ पे विनर लिस्ट है और इस विनर लिस्ट में 2019 में जो है शामिल हो गया है कौन सा? तो इंग्लैंड। तो जो है सबसे ज़्यादा बार आप देखें तो ऑस्ट्रेलिया जो है कुल पाँच बार जीत चुका है और भारत जो है वो दो बार और जो है वेस्ट इंडीज़ जो है वो भी दो बार और जो है एक बार श्रीलंका और एक बार पाकिस्तान ने जीता है। और स्टेटर कौन है? तो आईसीसी। और ये इसका फॉर्मेट क्या है? तो one day one day international ODI है। सबसे पहली बार जो है वर्ल्ड कप स्टार्ट हुआ था 1975 में और जो है अभी लास्ट में हुआ है कौन सा? तो 2019 में। और नेक्स्ट जो टूर्नामेंट होगा हॉकी सॉरी नेक्स्ट जो टूर्नामेंट होगा क्रिकेट का जो नेक्स्ट वर्ल्ड कप होगा आईसीसी के द्वारा, वो कहाँ पे होगा? तो इंडिया में होगा। ये एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। अच्छा आ, जो है करेंट चैंपियन कौन है? तो इंग्लैंड है। और सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल कर रहा है तो कौन? तो ऑस्ट्रेलिया। और वर्ल्ड कप ट्रॉफी में सबसे ज़्यादा जो है रन किसने बनाए हैं? तो सचिन तेंदुलकर ने। और सबसे ज़्यादा वर्ल्ड कप में जो है मैचेस के दौरान सबसे ज़्यादा विकेट लिया है तो कौन किसने? तो ऑस्ट्रेलिया के ग्लेन मैकग्राथ ने।
अब देखिए इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल मतलब आईसीसी से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं और सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है इसका हेडक्वार्टर। तो आईसीसी का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? दुबई में। और कुल कितने जो है इसके मेंबरशिप हैं? तो 104। और सबसे ज़्यादा इस समय का जो करंट अफेयर्स है वो जो है एग्जाम में पूछा जाएगा कि जो है आईसीसी के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन है? तो मनु साहनी जो है, जो कि आईसीसी के चीफ जो है एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं। तो ये एग्जाम में काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देखिए आईसीसी का जो दो टू थाउजेंड ट्वेंटी का जो वुमेन वर्ल्ड कप है वो कहाँ पे आयोजित हुआ था? तो जो है ऑस्ट्रेलिया में। और विनर भी कौन है? तो विनर भी कौन है? वो भी ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया जो है भारत को हरा करके फाइनल में जो है विनर बना है। तो आईसीसी का विनर कौन हो गया? ICC female T twenty world cup का विनर कौन है? तो ऑस्ट्रेलिया। इंडिया की जो वुमेन क्रिकेट टीम है उसका निकनेम क्या है? Women in blue. Man in blue male का और वुमेन इन ब्लू फीमेल का। और जो है इस, इसको कौन कंट्रोल करता है? तो बीसीसीआई, मतलब board of control of board of control for cricket in India. और जो है इम्पोर्टेंट प्लेयर कौन कौन से हैं? तो मिताली राज और हरमनप्रीत कौर। ओडीआई की कैप्टन, देखिए Indian women Indian women's cricket team में जो कैप्टन है उनमें मिताली राज जो हैं ओडीआई की, वनडे इंटरनेशनल की, और जो हरमनप्रीत हरमनप्रीत कौर जो हैं वो टी ट्वेंटी की हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि टी ट्वेंटी क्रिकेट टीम की जो है वर्ल्ड कप क्रिकेट टीम की कैप्टन उस समय कौन थी? तो हरमनप्रीत कौर। अच्छा, बीसीसीआई की बात अगर हम लोग करते हैं तो अभी प्रेसिडेंट कौन है? तो सौरव गांगुली हैं। और सेक्रेटरी कौन है? तो जय शाह है। अभी जो है आ, हाल ही में 2020 में जो है अंडर जो है 19 वर्ल्ड कप हुआ था और इस अंडर 19 वर्ल्ड कप में जो है बांग्लादेश ने भारत को हरा करके पहली बार जो है जीता था।
और ये जो है कहाँ पे हुआ था तो साउथ अफ्रीका में। तो अंडर 19 वर्ल्ड कप में जो है ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही है, बार बार एग्जाम में पूछा जाएगा कि जो है 2020 में अंडर 19 वर्ल्ड कप कहाँ खेला गया था, तो साउथ अफ्रीका में। और रनर अप कौन था, मतलब कि जो है उप विजेता कौन था, तो इंडिया। और जो है किसको, किसने हराया था, विजेता कौन था, तो बांग्लादेश। अब हम लोग जो है कुछ आने वाले इवेंट्स के बारे में बात करने जा रहे हैं जो कि आगामी खेल आयोजन को हम लोग देख रहे हैं। तो देखिए जो फुटबॉल में होने वाला जो है वर्ल्ड कप है, फीफा का जो ट्वेंटी सेकेंड वर्ल्ड कप है वो कहाँ पे होने वाला है 2022 में, कतर में। और जो ट्वेंटी थर्ड होगा वो कहाँ होगा, यूएसए में, मैक्सिको में और कनाडा में संयुक्त रूप से होगा। और अंडर ट्वेंटी जो वर्ल्ड कप है, अंडर ट्वेंटी महिला का वर्ल्ड कप जो है वो कहाँ पे होगा, वो भारत में होगा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से कि under twenty, under seventeen female world cup जो है 2020 में जो है कहाँ होने वाला है, तो भारत में। अब जो है ओलंपिक की बात करें तो ओलंपिक का जो थर्टी सेकेंड जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक होने वाला था 2020 में, वो उसको टाल दिया गया है अभी। वो कहाँ पे होगा, तो 2021 में होगा। वो कहाँ पे होगा, तो टोक्यो में। और जो है टू थर्टी थ्री तैंतीसवां जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक होगा वो पेरिस में, और चौंतीसवां जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक होगा 2028 में वो कहाँ पे होगा, तो लॉस एंजल्स में। और शीतकालीन ओलंपिक जो चौबीसवां होगा वो होगा वो होगा चीन में। और जो जो पच्चीसवां शीतकालीन ओलंपिक होगा 2026 में वो होगा कहाँ पे, तो इटली में। और इसी तरह से जो एशियाई खेल हैं जो है वो चीन में होने वाला है। और बीसवां संस्करण जो है एशियाई खेल का जो 2026 में होगा वो जापान में होगा। और इसी तरह से जो राष्ट्रीय खेल हैं, जो नेशनल गेम है, वो 36 जो है गोवा में होने वाला है। उसके बाद जो है 2021 का छत्तीसगढ़ में, 2022 का जो है उत्तराखंड में, और जो 2023 का जो है मेघालय में। और जो कॉमनवेल्थ गेम है उसमें 22 जो कॉमनवेल्थ गेम है, राष्ट्रमंडल खेल जो है वो जो है बर्मिंघम यानी कि यूके में होने वाला है। और जो एथलीट का चैम्पियनशिप है वो उन उन्नीसवां एथलीट चैम्पियनशिप जो है 2021 में जापान में होने वाला है। और इम्पोर्टेंट जो है सबसे ज़्यादा है आ, मेल बॉक्सिंग का वर्ल्ड कप जो है कहाँ पे होगा 2021 में, तो नई दिल्ली में।
और लास्ट में जो है हम लोग देखने जा रहे हैं कि हॉकी, तो हॉकी में जो मेंस हॉकी है, पुरुष हॉकी का वर्ल्ड कप है 2023 में होगा, वो होगा कहाँ पे? भारत में। और जो महिला हॉकी है 2022 में, वो होगा कहाँ पे? स्पेन में, यानी कि नीदरलैंड में। तो ये भारत में होने वाले जो है खेल वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, वो आपको याद रखने हैं, जो है ध्यान में रखना है। नेक्स्ट video में हम लोग जो है बाकी जो है और करंट अफेयर्स को हम लोग देखेंगे। Thank you.